तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल पर। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आपको किस डीमैट को रेफ़र करने पर कितना कितना रुपए मिलेगा और कौन से डीमैट को आप ऑनलाइन या ऑफलाइन क्लोज़ कर सकते हो और कौन से डीमैट का amc charges कितना है। आपको स्क्रीन पर पाँच Demat Account दिख रहे हैं, तो मैं पाँचों Demat Account की आज बात करने वाला हूँ। तो चलिए सीधा वीडियो को सीधा स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि amc charges क्या होता है। amc charges होता है एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस, जो कि आप ट्रेडिंग करो Demat Account ओपन करने के बाद या फिर ट्रेडिंग मत करो, amc charge आपके ऊपर लगता ही है। यहाँ पर अलग-अलग ब्रोकर्स के अलग-अलग चार्जेस होते हैं। कुछ ऐसे ब्रोकर्स हैं जो कि amc charge बिल्कुल ज़ीरो लेते हैं, मतलब लेते ही नहीं हैं, और कुछ ऐसे हैं जो सिर्फ आप, आपको ट्रेडिंग करने पर लिया जाता है, मतलब जब आप ट्रेडिंग करेंगे आपसे तभी उसका amc charges लिया जाएगा। और ट्रेडिंग करने के चार्जेस तो अलग से होते हैं। मुझे पता है आप में से जितने लोग देख रहे हैं मैक्सिमम लोग refer and earn के लिए ये वीडियो देख रहे हैं, तो आप लोग तो ट्रेडिंग करोगे नहीं, तो हम यहाँ पर ट्रेडिंग वाले चार्जेस की बात नहीं करने वाले हैं। ट्रेडिंग के अलावा सिर्फ एक ही चार्ज लगता है, वो है amc charges. amc charges हर किसी को देना पड़ता है, चाहे आप ट्रेडिंग करो या मत करो। यहाँ पर मैं आपको अभी से बता देता हूँ कि ग्रो एक ऐ-, ऐसा एप्लीकेशन है जहाँ पर amc charges आपको ज़िंदगी में कभी भी नहीं देना होता है। इसके अलावा अपस्टॉक्स, angel broking और आईसीआई, ये डीमैट ऐसे हैं यहाँ पर आपको फर्स्ट ईयर के लिए फ्री, फ्री होता है। इसके बाद से आपको पर ईयर का कुछ चार्ज देना पड़ता है, वो मैं डिटेल में आपको आगे दिखाऊंगा। और इसके बाद आता है हमारा 5 पैसा। 5 पैसा एक ऐसा Demat Account है, आप जिस मंथ ट्रेडिंग करेंगे आपको सिर्फ उसी मंथ की amc charge देनी है। उस मंथ की amc charges उनतीस रुपये होती है, मैं आपको भी आगे दिखा दूंगा। तो चलिए सीधा हम बात करते हैं सबसे पहले ग्रो एप्लीकेशन की। लेकिन इससे पहले बहुत सारे लोगों के मन में एक डाउट होता है कि amc charges हमारे बैंक से कटता है डायरेक्ट। ऐसा नहीं है, आपके amc charges आपके डायरेक्ट बैंक से नहीं काटे जाते हैं, वो उसी में माइनस होते रहता है। आप जब चाहे उसे क्लोज़ कर सकते हो। जब आप अपना Demat Account ओपन करते हो उसके बाद एक साल के लिए फ्री होता है। एक साल के अंदर अंदर आप जितना refer चाहे उतना refer कर सकते हो। इसके बाद आप अपना Demat Account क्लोज कर दो। अगर आप ओपन करके रखते हो दूसरा साल स्टार्ट हो जाता है, तब आपको उस पूरे साल का amc charges देना होता है। तीन सौ चार सौ रुपये ज़्यादा नहीं होता है। अगर आप इससे ज़्यादा तो आप refer and earn करके कमा सकते हो। और पहली बात यहाँ पर सबसे अच्छी बात यह है कि आपका amc charges bank से नहीं काटा जाता है। यहाँ पर इन ब्रोकरों की इतनी वो नहीं होती है, इनको इतनी छूट नहीं होती है कि आपके डायरेक्ट बैंक से अपना amc charges काट सकें। वो उसी में माइनस करते रहेंगे, लेकिन आपके बैंक को हाथ नहीं लगाते हैं। अगर आपको कुछ ज़्यादा ही डर लगता है तब आप अपना एक नया सेविंग Account ओपन करें, उसके बाद इन सारे डीमैट Account को उससे लिंक कर दें। नया Demat Account ओपन करने के लिए आपको पैसे भी दिए जाते हैं, उसका भी वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा, या फिर लिंक में एक एप्लीकेशन होगा वन कोड नाम से, उस एप्लीकेशन को आप download कर लो। उसके अंदर आपको सेविंग Account के रेफरल लिंक दिखाएंगे, मतलब जो हमारे सेविंग Account होते हैं, कोटक बैंक हो गया, इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक हो गया, अगर आप किसी का जीरो बैलेंस खाता खोलते हो तब भी आपको यहाँ पर पैसा मिलता है खाता खोलने का। Demat Account की बात तो हम इस वीडियो में कर ही रहे हैं, इसके साथ साथ आप सेविंग Account ओपन करके भी पैसे कमा सकते हो। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है वन कोड एप्लीकेशन का भी लिंक, अगर ट्यूटोरियल देखना चाहते हो तो वो भी आपको चैनल पर मिल जाएगा, जाके आप देख सकते हो। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ग्रो एप्लीकेशन की। तो ग्रो एप्लीकेशन के सबसे पहले हम चार्जेस की बात करते हैं। तो मैं आप लोगों को एप्लीकेशन या फिर कोई भी स्क्रीनशॉट वगैरह नहीं दिखाऊंगा, मैं आपको गूगल में डायरेक्ट सर्च करके दिखाऊंगा ताकि आप लोग भी सर्च कर सकते हो।
यहाँ पर एक ग्रो की ऑफिशियल साइट ओपन होकर आ चुकी है मेरे सामने और यहाँ पर लिखा हुआ है अकाउंट ओपनिंग चार्ज बिल्कुल ज़ीरो है, ठीक है। यहाँ पर आपको अकाउंट ओपन करने पर एक रुपया नहीं देना है और आपका trading and demat account open हो जाता है। इसके बाद आपका यहाँ पर amc charge जो कि एनुअल मेंटेनेंस चार्ज होता है, अदर अदर कंपनीज़ में एक साल के लिए फ्री होता है। इसके बाद से वो लोग पर ईयर का दो सौ चार सौ रुपये चार्ज करते हैं, लेकिन ग्रो एप्लीकेशन में आपको कभी भी एक रुपये भी नहीं देना है amc charge. अगर आप ट्रेडिंग करते हो तब आपको बीस रुपये पर ऑर्डर या फिर आपको ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव परसेंट देना पड़ता है। मुझे पता है आप लोगों में से बहुत सारे लोग यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ refer and earn के पर्पज़ से इस वीडियो को देख रहे हो, तो आपको इन चार्जेस पर ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। नीचे वाले जो है इन पर आपको सिर्फ ऊपर के दो चार्जेस देखने हैं, एक अकाउंट ओपनिंग चार्जेस और एक अकाउंट मेंटेनेंस चार्जेस, बस। तो आप इस एप्लीकेशन का यूज़ कर सकते हो refer and earn के लिए, क्योंकि यहाँ पर amc charges नहीं लगता है। और अब बात करते हैं यहाँ पर आपको पर refer का कितना रुपये मिलता है। यहाँ पर मैं अपना एप्लीकेशन आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको पर refer का सौ रुपये मिलता है। यहाँ पर मैं आपको अर्न मोर पर क्लिक करके दिखा देता हूँ। यहाँ से आप लिंक निकाल सकते हो और अपने दोस्त को refer कर सकते हो। यहाँ पर आपको साइन अप करने का भी सौ रुपये दिया जाता है। आपको मैं प्रूफ दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैंने बहुत सारे लोगों को refer किया है, तो मुझे पर अकाउंट का मतलब जितने लोगों ने मेरे लिंक से साइन अप किया है इस एप्लीकेशन में, मुझे उनका सौ रुपये मिला है, प्लस मुझे साइन अप करने का सौ रुपये दिया गया था। मैंने अपने एक फ्रेंड है राजेश कुमार, उसके लिंक से साइन अप किया था, तो मुझे यहाँ पर सौ रुपये का रिवॉर्ड मिला था, Sign-up Bonus. यहाँ पर आप पढ़ सकते हो राजेश कुमार इनवाइटेड यू, ठीक है, उसने मुझे इनवाइट किया था, तब उसे भी सौ रुपये मिला, मुझे भी सौ रुपये मिला। और यहाँ पर नीचे वाले कुछ लोग हैं जिनमें दिखा रहा है उनका नाम और साइनअप, मतलब उन्होंने मेरे रेफरल लिंक से साइनअप किया है, मुझे तो सौ रुपये मिला ही है, प्लस उन्हें भी सौ रुपये दिया गया है। तो यहाँ पर आप लोग भी अगर मेरे रेफरल लिंक से साइनअप करते हो तो आप लोगों को भी सौ रुपये मिलता है और प्लस मुझे भी सौ रुपये मिलेगा। इसको आप दो दिन में विड्रॉ कर सकते हो, दो दिन के बाद ही आपका अनलॉक होता है। यहाँ से आपको मैं अपनी विड्रॉल हिस्ट्री दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हो मैंने बहुत सारे विड्रॉल लगाए हैं यहाँ से। यहाँ पर इन जब मैं किसी को इनवाइट करता हूँ और वो साइनअप करता है तब मुझे सौ रुपये आता है, और जैसे ही मैं यहाँ से विड्रॉ लगाता हूँ तो ये पैसा मेरे बैंक में चला जाता है। तो यहाँ से आपको पर refer का सौ रुपये मिलने वाला है, प्लस साइनअप करने का भी आपको यहाँ पर सौ रुपये मिलता है। तो अब बात करते हैं दूसरी एप्लीकेशन की। दूसरा एप्लीकेशन है हमारा अपस्टॉक्स। तो सबसे पहले हम इसके चार्जेस के बारे में जान लेते हैं। फिर से हम अपना न्यू टैब ओपन करेंगे गूगल में, और आप लोग भी सर्च कर सकते हो अपने से। यहाँ पर मैं अपस्टॉक्स का amc charges search करता हूँ। इसके बाद नीचे आ चुका है यहाँ पर। इसमें दो तरीके के चार्जेस लगेंगे आपको। ये लोग कभी-कभी फ्री में अकाउंट ओपन करते हैं और कभी-कभी आपसे नाइन्टी नाइन रुपीज़ मांगते हैं। अगर आप मेरे दिए हुए रेफरल लिंक से साइनअप करते हो तो मुझे तीन सौ रुपये मिलेगा। मैं आपको आगे बताऊंगा कि इसमें पर refer का कितना रुपये मिलता है। मुझे तीन सौ रुपये मिलेगा, उसमें से मैं आप लोगों का जो अकाउंट ओपनिंग चार्जेस होता है वो पे कर सकता हूँ। आप मुझे व्हाट्सअप कर देना जो भी मेरे मेरे रेफरल लिंक से अगर अपस्टॉक्स में अकाउंट ओपन करता है तो।
अब यहाँ पर amc charge की बात करी जाए तो यहाँ पर पच्चीस रुपये आपको एवरी मंथ देने हैं। अगर आप नहीं देते हैं तो आपके लेज़र में माइनस होता रहेगा, लेकिन आपके बैंक से नहीं कटेगा, आपके बैंक अकाउंट से नहीं कटता है। इन्होंने साफ साफ लिख रखा है, आप नीचे देख सकते हो। ट्वेंटी फाइव प्लस अठारह परसेंट जो जीएसटी लगता है वो है which will be charged at the end of every month and debited from your trading account. आपके सेविंग अकाउंट से नहीं काटा जाता है, ओनली आपके ट्रेडिंग अकाउंट से ही काटा जाता है पैसा। यहाँ पर सेबी का रूल है कि कोई भी ब्रोकर कंपनी आपके पैसे जो होते हैं एएमसी के, वो डायरेक्ट आपके बैंक से नहीं काट सकती है। तो आपको यहाँ पर डरने वाली बात नहीं है कि हमारा पैसा बैंक से कट जाएगा, आपका पैसा बैंक से नहीं कटता है। यहाँ पर आपको मंथली पच्चीस रुपये पे करने हैं। अगर आप महीने के रेफ़र करके पच्चीस रुपये से ज़्यादा कमा सकते हो तो ही आप अपस्टॉक्स में अपना अकाउंट ओपन करना, या फिर आप अपना Demat Account ओपन ना करें। तो अब बात करते हैं हम अपस्टॉक्स में पर refer का आपको कितना दिया जाता है। तब मैं अपना एप्लीकेशन साइन अप कर लेता हूँ। इसके बाद एप्लीकेशन मैंने ओपन कर लिया है। आपको यहाँ पर refer and earn का ऑप्शन दिखा रहा है, यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ। इसके बाद मैंने अपस्टॉक्स का पार्टनर डैशबोर्ड ले रखा है, इसलिए मेरा ये पेज ओपन नहीं हो रहा है। फिलहाल यहाँ पर पर refer का आपको तीन सौ रुपये मिल रहा है। आप गूगल पे जाके भी डायरेक्ट यहाँ पर मैंने गूगल पे सर्च किया है और यहाँ पर देख सकते हो आप, आपको तीन सौ रुपये पर refer का मिल रहा है। अभी कुछ दिन पहले की बात है, यहाँ पर आपको पर refer का एक हज़ार रुपये मिल रहा था। यहाँ पर इनके ऑफ़र चेंज होते रहते हैं, अकाउंट ओपनिंग का चार्जेस भी चेंज होते रहता है। कभी नाइन्टी नाइन रुपीज़ लेते हैं, कभी फ्री कर देते हैं अकाउंट ओपनिंग का, और कभी ये लोग एक बार तो दो सौ उनचास रुपये ले रहे थे, लेकिन वहाँ पर ये लोग आठ सौ रुपये पर refer का भी दे रहे थे। मतलब अगर आप सामने वाले का अकाउंट ओपनिंग चार्ज पे करते हो तो भी आप बेनिफिट में ही जाने वाले हो, आपका लॉस कहीं से कहीं तक नहीं होगा। तो आप समझ गए होंगे कि अपस्टॉक्स में AMC charges per month का उनतीस रुपये है और पर refer का तीन सौ, पाँच सौ, आठ सौ, हज़ार तक जाता है। ये इनका ऑफर चेंज होते रहता है। अब बात करते हैं हम angel broking की। तो angel broking के सबसे पहले हम चार्जेस जान लेते हैं, amc charges. तो यहाँ पर मैं गूगल में सर्च करता हूँ angel broking AMC charges. तो यहाँ पर अकाउंट ओपनिंग का जो चार्ज है वो बिल्कुल फ्री है। इसके बाद आप डिलीवरी में ट्रेड करते हो तो वो भी फ्री होती है। और यहाँ पर अकाउंट मेंटेनेंस चार्ज जिसकी हम बात कर रहे हैं, यहाँ पर आपका एक साल के लिए फ्री होता है, आप देख सकते हो। इसके बाद से आपसे पर ईयर का सौ रुपये लिया जाता है। सौ रुपये बहुत ही कम है, आप महीने में ही इससे ज़्यादा की अर्निंग कर सकते हो। यहाँ पर पर refer का आपको मैं बताऊंगा कि कितना मिलता है। तो आप यहाँ पर याद रखिएगा, आपको अकाउंट ओपनिंग पर ज़ीरो रुपये देना है और आपको amc charges एक साल के लिए फ्री है। एक साल तक आप इस एप्लीकेशन को यूज़ करिए। एक साल के अंदर अंदर ही आप इस एप्लीकेशन में अपना अकाउंट भी क्लोज़ कर सकते हो। ऑनलाइन सिर्फ एक मेल डालना है, आपका अकाउंट दो दिन में क्लोज़ हो जाता है। उसका प्रोसेस मैं आपको आगे बताऊँगा। अब बात करते हैं यहाँ पर हम अपने Angel broking में आपको पर refer का कितना मिल रहा है। यहाँ पर मैंने कुछ ज़्यादा ही refer कर दिए थे। इन्होंने बोला मेरे को आप डी आर ए प्रोग्राम ले लो, इनका पार्टनर प्रोग्राम होता है, तो वो मैंने अभी ज्वाइन करके रखा है। और यहाँ पर आप देख सकते हो आपको पर refer का अप टू सेवन फिफ्टी रुपीज़ का अमेज़न वाउचर मिल रहा है, मतलब आपको सात सौ पचास रुपये मिल रहा है एक refer का। लेकिन इनकी यहाँ पर कुछ कंडीशन है। सबसे पहले जैसे ही आप किसी को refer करते हो अपने रेफरल लिंक से, इसके बाद जैसे ही सामने वाला व्यक्ति अपना Demat Account ओपन करता है उसकी आईडी आ जाती है शाम तक। शाम तक ही आपको एक दिन के अंदर अंदर ही आपको पाँच सौ रुपये का अमेज़न वाउचर मिल जाएगा। इसके बाद जैसे ही आपका फ्रेंड पहला ट्रेड करेगा, पहला ट्रेड होता है मतलब एक मतलब एक बार ट्रेडिंग करना पड़ेगा आपके फ्रेंड को हज़ार रुपये से ऊपर की, तभी आपको ये ढाई सौ रुपये का वाउचर एक्स्ट्रा मिलेगा। लेकिन आपको यहाँ पर अकाउंट ओपनिंग पर ही पाँच सौ रुपये मिल रहा है, तो आप ट्रेडिंग ना करो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर आपको पर refer का ये समझो पाँच सौ रुपये मिल रहा है, सामने वाले को ट्रेडिंग भी नहीं करनी है, कुछ भी नहीं करना है। और Angel broking की सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी थी कि इसका Demat Account जो होता है सिर्फ एक मेल डालने से ही क्लोज़ हो जाता है। और यहाँ पर आप जैसे अपना Demat Account यूज़ नहीं करते हो तो कंपनियाँ कुछ दिनों बाद ऑटोमेटिक आपका जो Demat Account होता है वो फ्रीज़ कर देती है, या तो फिर आपको कॉल कर करके बोलेगी कि आप अपना डीमैट यूज़ करना चाहते हैं, ट्रेडिंग करना चाहते हैं, तो आप उनको भी बोल सकते हो कि हमें अपना Demat Account क्लोज़ करना है। यहाँ पर आप ये याद रखिएगा कि आपका एक साल के लिए एएमसी फ्री होता है, इसके बाद से आपके amc charges लगने स्टार्ट होते हैं। एक साल के लिए सारी कंपनियों में फ्री होता है। तो कहने का मतलब ये है कि आप सारी कंपनियों में अपना Demat Account ओपन करके रख सकते हो। उसके बाद जैसे ही एक साल ख़त्म होने वाला होता है तभी आप अपना Demat Account क्लोज़ कर दो, इससे आपको भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा और आपने जिनको refer किया है उन्हें भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। वैसे यहाँ पर आपको पता है कि amc charges डायरेक्ट बैंक से नहीं काटे जाते हैं, तो भी कोई दिक्कत नहीं है अगर आप खुला रहने देते हैं तो। यहाँ पर अगर आप refer and earn के पर्पज़ से ओपन करना चाहते हैं सारे Demat Account, तो आप एक साल के लिए ओपन करें। इसके बाद जैसे ही आपका एक साल एंड होने वाला होता है आप इस Demat Account को क्लोज़ कर सकते हो। अगर आप लोग चाहो तो मैं सारे Demat Account के ऊपर एक एक अकाउंट क्लोजिंग का वीडियो ला सकता हूँ, अगर आप रिक्वेस्ट करो तो ही। तो अभी हमने इन तीनों एप्लीकेशन का बात बात कर लिया है। अब हम बात करते हैं icici direct. तो यहाँ पर सबसे पहले हम गूगल पर सर्च करेंगे I C I I C I C I direct A M C charges.
यहाँ पर देख सकते हो इसके सारे चार्जेस हमारे सामने आ चुके हैं। अकाउंट ओपनिंग चार्जेस फ्री है। इसके बाद आपका amc charges है सात सौ रुपये। तो यहाँ पर आप इसके सारे चार्जेस रीड कर सकते हो वीडियो को पॉज करके। यहाँ पर amc charges आपको बहुत ज़्यादा लग रहा होगा सात सौ रुपये, लेकिन यहाँ पर आपको एक refer का ही साढ़े सात सौ रुपये मिलता है। वो आपको मैं एप्लीकेशन पर लेके चल के दिखाता हूँ। तो अब मैं अपना icici direct का एप्लीकेशन आपको लॉगिन करके दिखा देता हूँ कि आपको यहाँ पर पर refer का कितना मिलता है। यहाँ पर मैं refer and earn वाले सेक्शन पे जाता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर आपको पर refer का अप टू सेवन फिफ्टी रुपीज़ मिलता है। मतलब एक refer करने पर आपको सात सौ पचास रुपये मिलता है। यहाँ पर बिल्कुल ये ऑफर सेम angel broking की तरह है, लेकिन एंजल ब्रोकिंग से जस्ट अपोजिट है। एंजल ब्रोकिंग में आपको पाँच सौ रुपये अकाउंट ओपनिंग पर मिलता था, ढाई सौ रुपये आपको पहला ट्रेड करवाने पे मिलता था, लेकिन यहाँ पर उसका उल्टा है। यहाँ पर ढाई सौ रुपये आपको पहले मिलता है और पाँच सौ रुपये आपको पहला ट्रेड करवाने के बाद मिलता है। पहला ट्रेड आप मिनिमम पचास रुपये का कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। यहाँ पर आपको सामने वाले से साठ रुपये ऐड करवाने हैं, इसके बाद वो ट्रेडिंग करेगा, इसके बाद आपको कुछ दिन वेट करना है, इसके बाद आपको पाँच सौ रुपये एक्स्ट्रा मिल जाएगा। और ये जो ढाई सौ रुपये मिलता है आपको अकाउंट ओपनिंग पर, ये तो आपको दूसरे दिन ही मिल जाता है। तो यहीं से मैं आपको अपना पेमेंट प्रूफ भी दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप योर रेफरल्स एंड रिवॉर्ड्स पर क्लिक करके देख सकते हैं। यहाँ पर मैंने अभी तक ज़्यादा नहीं, दस हज़ार सात सौ पचास की अर्निंग करी है। यहाँ पर कभी इनका ऑफ़र चेंज होते रहता है, आपको मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हो, कभी मेरे को ढाई सौ रुपये मिलते हैं तो कभी पाँच सौ रुपये मिलते हैं। इनका पहले ऑफ़र चलता था, पहले ये लोग पाँच सौ रुपये देते थे, अभी ये लोग ढाई सौ रुपये देते हैं। एक ट्रेडिंग करवाने के बाद आपको पाँच सौ एक्स्ट्रा मिलता है। ये पैसा डायरेक्ट दूसरे दिन आपके बैंक में ऑटोमेटिक चला जाता है। अब जो बैंक अकाउंट भी इस अकाउंट ओपनिंग करते समय लिंक करते हैं, उसी अकाउंट में आपका पैसा जाता है। तो आप अपना अकाउंट बिल्कुल सही से ही डालें। और यहाँ पर इनकी एक टर्म्स एंड कंडीशन है कि आप एक, एक महीने में दस refer कर सकते हो, इससे ज़्यादा आप refer करोगे तो आपको उनका रिवॉर्ड नहीं मिलेगा। तो आप अपने घर पे तीन चार आइडियाँ बना सकते हो और पर आईडी पर आप दस refer कर सकते हो। तो इस अब हमारा लास्ट एप्लीकेशन बचा हुआ है जिसका नाम है 5paisa। तो अब हम 5paisa की amc charges की बात करते हैं। तो यहाँ पर आपको अकाउंट ओपनिंग चार्ज बिल्कुल फ्री है। मैक्सिमम सारे डीमैट्स अकाउंट में अकाउंट ओपनिंग चार्ज फ्री होता है। बस अपस्टॉक्स ऐसा अकेला Demat Account है जिसमें आपको अकाउंट ओपनिंग चार्ज देना होता है। मैक्सिमम डीमैट्स अकाउंट में आपको अकाउंट ओपनिंग चार्ज नहीं देना है। अपस्टॉक्स में भी कभी कभी फ्री का ऑफर चलते रहता है। तो यहाँ पर भी अकाउंट ओपनिंग चार्जेस बिल्कुल फ्री है। और आपका amc charges की बात की जाए तो amc charges होता है आपका चार सौ पचास रुपये एक साल का, एक महीने का चार सौ पचास रुपये। और ये amc charges आप पर तभी लगेगा जब आप ट्रेडिंग करेंगे। मतलब अभी कौन सा महीना चल रहा है, अभी चल रहा है अगस्त। अगर आप अगस्त में ट्रेडिंग कर लेते हो किसी भी दिन इस महीने के अंदर अंदर किसी भी दिन आप ट्रेडिंग करते हो तो आपको इस महीने पैंतालीस रुपये देने पड़ेंगे A M C, A M C charges. अगर आप इस महीने कोई भी ट्रेडिंग नहीं करते हो तो आपको amc charges बिल्कुल भी नहीं देने हैं। यहाँ पर आप लोग refer and earn करोगे तो आप लोगों को यहाँ पर amc charges लगने नहीं वाले हैं, क्योंकि आप लोग ट्रेडिंग कर नहीं रहे हो, आप ओनली refer and earn कर रहे हो।
मतलब आप इसे भी एक तरीके से समझ सकते हो कि इसमें आपका amc charges बिल्कुल भी नहीं लगता है। यहाँ पर आप जब जिस महीना ट्रेड करेंगे आपको सिर्फ उसी महीने का amc charge पे करना है, जो कि पैंतालीस रुपये होता है। अब बात करते हैं यहाँ पर आपको पर refer का कितना मिलता है। यहाँ पर हमने अपना एप्लीकेशन लॉगिन कर लिया है और आप यहाँ पर थोड़ा नीचे आएंगे, आपको यहाँ पर refer and earn का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पर आपको पर refer का ढाई सौ रुपये मिलता है, प्लस आपको प्लस आपके फ्रेंड को भी ढाई सौ रुपये मिलता है। यहाँ पर पहला पहला रेफरल करने पर आपको पाँच सौ रुपये मिलता है। मतलब आपने अभी मेरे लिंक से साइन अप किया तब आपको यहाँ पर टू फिफ्टी रुपीज़ मिल जाएगा। यहाँ पर साइन अप करने का भी पैसा मिलता है, तो टू फिफ्टी रुपीज़ आपको साइन अप करते से ही मिल जाएगा। इसके बाद जैसे ही आप अपने पहले फ्रेंड को refer करते हो तो आपको फर्स्ट रेफरल पर पाँच सौ रुपये मिलता है। इसके बाद से आप जितने refer करते हो उसके बाद आपको पर refer का ओनली ढाई सौ रुपये मिलता है और ढाई सौ रुपये आपके सामने वाले फ्रेंड को भी मिलता है। मतलब यहाँ पर आप पहले refer पर सात साढ़े सात सौ रुपये कमाने वाले हो। इसके बाद से आप पर refer का ढाई सौ रुपये कमाओगे और ढाई सौ रुपये आपके फ्रेंड को भी मिलेगा Sign-up Bonus, जैसा ग्रो एप्लीकेशन में होता था सौ रुपये। तो गाइस वीडियो यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा लंबा हो चुका है, इसलिए मैं आप लोगों को इस वीडियो में अकाउंट क्लोज़ करने का प्रोसेस नहीं दिखा रहा हूँ। इसके बाद से अगर आप बोलते हो मुझे कमेंट में तो मैं इसके आगे एक वीडियो बनाऊँगा, इसमें मैं आपको सारे डीमैट्स क्लोज़ करने के प्रोसेस बता दूंगा। इसमें मैक्सिमम डीमैट जैसे कि angel broking, Upstox, ICI, ये ऐसे Demat Account हैं और ये 5paisa, ये चारों Demat Account ऐसे हैं जो कि ऑनलाइन ही क्लोज़ हो जाते हैं। और ग्रो एप्लीकेशन का Demat Account आपको क्लोज़ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपने देखा यहाँ पर amc charges बिल्कुल ज़्री है, एक साल के लिए भी और हमेशा के लिए। यहाँ पर ये कुछ डीमैट्स हैं जो कि एक साल के लिए फ्री देते हैं, उसके बाद से ये लोग पर ईयर का कुछ amc charge पे मतलब चार्ज हम पे लगाते हैं। और 5paisa है, 5paisa में आप जिस मंथ ट्रेडिंग करते हैं आपको उसी मंथ का amc charge पे करना होता है। तो इन ग्रो और 5paisa आप इन दोनों का Demat Account क्लोज नहीं करते हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप चाहे तो अपस्टॉक्स और angel broking का Demat Account ऑनलाइन एक मेल डाल के कैसे क्लोज़ कर सकते हो, उसका वीडियो नेक्स्ट आने वाला है। और अगर आप लोग कमेंट करते हो तो वीडियो बहुत जल्दी आ सकता है। तो यार गाइस बस इतना आज के वीडियो में इतना ही था। और अगर आप लोग अपस्टॉक्स में अपना Demat Account ओपन करते हो मेरे रेफरल लिंक से तो आपका अकाउंट ओपनिंग चार्ज मैं पे करूंगा। और इसके साथ आप लोगों की एडिशनल बोनस एप्लीकेशन है जो कि मैं आपको दिखाना चाहता हूं, जिस एप्लीकेशन का नाम है वन कोड। ठीक है, आपको मैं इसके बारे में थोड़ी सी और जानकारी दे देता हूँ, वीडियो के अंदर तो मैंने आपको दी ही है। यहाँ पर आपको सेविंग अकाउंट ओपन करने का भी पैसा मिलता है। यहाँ पर डीमैट का काम तो आप करते ही हो, मैं भी करता हूँ, प्लस आपको यहाँ पर सेविंग अकाउंट ओपन करने का भी पैसा मिलता है। यहाँ पर आप देख सकते हो कोटक एट वन वन बैंक में अगर आप किसी का zero balance saving account open करते हो फ्री में तो आपको दो सौ पचहत्तर रुपये मिलता है। इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक में आपको एक सौ पच्चीस रुपये मिलता है। आप किसी का Demat Account ओपन करने जाते हो उससे पहले आप उसका एक नया सेविंग अकाउंट ओपन कर दिया करो, जैसे इक्विटास बैंक में या फिर कोटक बैंक में। फिर इसी इक्विटास बैंक या फिर कोटक बैंक का अकाउंट यूज़ किया करो Demat Account ओपन करने के लिए।
मतलब यहाँ पर आपको कस्टमर का पर्सनल अकाउंट नहीं लेना है, आपको एक नया सेविंग अकाउंट ओपन करना है। आपको सेविंग अकाउंट ओपन करने का भी पैसा मिलता है, प्लस सामने वाला भी रिस्क फ्री हो जाता है, उसे भी नहीं लगेगा कि इसने मेरा बैंक अकाउंट लगाया है डीमैट में, मेरा पैसा तो नहीं कटेगा एएमसी के नाम पे। तो पहली बात तो बैंक से ईएमसी नहीं कटता है। अगर आपको ज़्यादा डर लगता है या फिर आपके सामने वाले क्लाइंट को ज़्यादा डर लगता है तो आप उसका एक नया सेविंग अकाउंट ओपन कर सकते हो इक्विटास से फिर कोटक बैंक में, और उसका Demat Account ओपन कर सकते हो। और एक साल तक आप इस डीमैट को यूज़ करो, उसके बाद एक साल के अंदर अंदर ही आप इस Demat Account को क्लोज़ कर सकते हो एक मेल डाल के। अकाउंट क्लोजिंग का वीडियो आने वाला है नेक्स्ट बहुत जल्दी।